Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में 30 मेंस Royal Rumble मैच में अपना रिव्यू पेश करूंगी, जिसमें विनर्स के लिए Cody Rhodes and CM Punk highlights थे। तो क्या इन दोनों में से कोई एक Royal Rumble विन कर पाया या नहीं? एंड इसके अलावा जजमेंट डे के Finn Balor, Dominik Mysterio and Damian Priest की परफॉर्मेंस कैसी थी, जानने के लिए पूरी वीडियो वॉच करें। तो चले देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। मेंस Royal Rumble में नंबर वन पे एंट्री होती है जे ऊसो की एंड नंबर टू पे एंट्री होती है जिमी ऊसो की। एंड then ये दोनों ट्विंस ब्रदर्स एक दूसरे के साथ फाइट करते हैं and yeet and no yeet की चांस लगती है। नंबर थ्री पे एंट्री होती है ग्रेसन वॉलर की। नंबर फोर पे अंद्रादे एंट्री करता है एंड WWE में अपना कमबैक करता है। नंबर फाइव पे कार्मेलो हेस एनएक्सटी से एंट्री करता है एंड कार्मेलो हेस आकर ग्रेसन वॉलर को एलिमिनेट कर देता है। नंबर सिक्स पे शिंस्के नाकामोरा एंट्री करता है। नंबर सेवन पे एस्कोबार एंट्री करता है। एस्कोबार एंड अंद्रादे का फेस ऑफ होता है। नंबर एट पे कैरियन क्रॉस एंट्री करता है। नंबर नाइन पे जजमेंट डे का Dominik Mysterio एंट्री करता है। Dominik Mysterio आकर कैरियन क्रॉस से फाइट करता है। नंबर टेन पे कार्लिटो एंट्री करता है। Dominik Mysterio कार्लिटो के साथ भी फाइट करता है। कार्लिटो एस्कोबार को एलिमिनेट कर देता है। नंबर इलेवन पे बॉबी लैशली एंट्री करता है। Dominik Mysterio बॉबी लैशली से भी फाइट करता है and Bobby Lashley Dominik Mysterio को स्पीयर अटेम्प्ट कर देता है। Then Bobby Lashley Carlito and Karrion Kross को एलिमिनेट कर देता है एंड कैरियन क्रॉस बॉबी लैशली को रिंग से बाहर खींचकर एलिमिनेट कर देता है। नंबर ट्वेल्व पे काइजर एंट्री करता है। नंबर थर्टीन पे ऑस्टिन थ्योरी एंट्री करता है। कार्मेलो हेस Dominik Mysterio के साथ फाइट करता है एंड Dominik Mysterio को एलिमिनेट करने की कोशिश करता है। एंड then number fourteen पे एंट्री हो जाती है जजमेंट डे के Finn Balor की एंड Finn Balor फोकस के साथ एंट्री करता है एंड आकर कार्मेलो हेस को एलिमिनेट कर देता है एंड Dominik Mysterio को सेव करता है। And then Finn Balor and Dominik Mysterio दोनों मिलकर टीम वर्क करते हैं। Then Finn Balor Andrade के साथ फाइट करता है एंड Finn Balor अंद्रादे को स्लिंग ब्लेड अटेम्प्ट कर देता है। नंबर फिफ्टीन पे Cody Rhodes एंट्री करता है। Cody Rhodes आकर ऑस्टिन थ्योरी को एलिमिनेट कर देता है। Then Finn Balor Cody Rhodes के साथ फाइट करता है। नंबर सिक्सटीन पे ब्रॉन्सन रीड एंट्री करता है। ब्रॉन्सन रीड आकर Finn Balor and Dominik Mysterio दोनों को एक साथ इकट्ठे उठाकर डबल सैमन ड्रॉप अटेम्प्ट करता है एंड ब्रॉन्सन रीड अंद्रादे को एलिमिनेट कर देता है। नंबर सेवनटीन पे कोफी किंगस्टन एंट्री करता है। Cody Rhodes शिंस्के नाकामोरा को क्रॉस रोड्स अटेम्प्ट करके एलिमिनेट कर देता है।
कोफी किंगस्टन काइजर को एलिमिनेट कर देता है। नंबर 18 पे आईसी चैंप गुंथर एंट्री करता है। गुंथर आकर Finn Balor and Dominik Mysterio के साथ फाइट करता है, then Cody Rhodes के साथ फाइट करता है। गुंथर कोफी किंगस्टन को एलिमिनेट कर देता है। नंबर 19 पे आईवार एंट्री करता है। नंबर 20 पे एनएक्सटी से ब्रॉन ब्रेकर एंट्री करता है। ब्रॉन ब्रेकर आकर जिमी ऊसो को एलिमिनेट कर देता है। Then Finn Balor and Bron Breakker की फाइट होती है एंड ब्रॉन ब्रेकर Finn Balor को स्पीयर अटैम्प्ट कर देता है एंड then eliminate कर देता है। एंड वीवर्स, ये बहुत बुरा हुआ Finn Balor के साथ। Finn Balor को इतनी जल्दी एलिमिनेट नहीं होना चाहिए था, अभी तो जजमेंट डे के मेंबर्स भी कंप्लीट नहीं हुए थे। नंबर 21 पे ओमास एंट्री करता है। ओमास आकर ब्रॉन्सन रीड को एलिमिनेट कर देता है। Then Bron Breakker आईवार को एलिमिनेट कर देता है। नंबर 22 पे पैट मैकेफी, जो कि कमेंट्री टेबल पे बैठ के कमेंट्री कर रहा होता है, उसका नेम अनाउंस होता है। एंड पैट मैकेफी मजाक के तौर पर आकर खुद ही खुद को एलिमिनेट कर देता है एंड इस हिसाब से नंबर 22 ज़ाया हो जाता है। And then Dominik Mysterio Bron Breakker को एलिमिनेट कर देता है एंड इस तरह से Finn Balor को एलिमिनेट करने का रिवेंज लेता है। एंड then number 23 पे जजमेंट डे का जेडी मैकडोना एंट्री करता है एंड ब्रॉन ब्रेकर जाते हुए जेडी मैकडोना को स्पीयर अटैम्प्ट कर देता है एंड इस तरह से जेडी मैकडोना रिंग साइड पे ही गिरा रह जाता है। एंड then number 24 पे आर ट्रूथ एंट्री करता है एंड आर ट्रूथ आकर जेडी मैकडोना को उठाकर रिंग के अंदर फेंक देता है एंड then जे उसो जेडी मैकडोना को एलिमिनेट कर देता है। And then R Truth Dominik Mysterio को खुद को टैग करने के लिए कहते हैं एंड Dominik Mysterio सरप्राइज होता है कि ये Royal Rumble मैच है, कोई टैग टीम मैच नहीं है जो मैं टैग करूं, बट आर ट्रूथ नहीं मानते। एंड then तभी गुंथर Dominik Mysterio को पकड़ लेता है एंड then Dominik Mysterio खुद को बचाते हुए आर ट्रूथ को टैग कर देता है। And R Truth and Dominik Mysterio की ये स्टोरी काफ़ी अच्छी लग रही है। नंबर 25 पे द मिज एंट्री करता है। मिज एंड आर ट्रूथ एक साथ होकर टीम वर्क करते हैं, बट जैसे ही मिज Dominik Mysterio को एलिमिनेट करने लगता है तो आर ट्रूथ Dominik Mysterio को रोक लेता है एंड कहता है कि नहीं, इसे एलिमिनेट नहीं करना, ये मेरा पार्टनर है। एंड Dominik Mysterio भी कहता है कि हाँ, मैं इसका पार्टनर हूँ। एंड इस तरह से आर ट्रूथ की Dominik Mysterio पे शफकत बहुत अच्छी लग रही है। नंबर 26 पे जजमेंट डे का डेमियन प्रीस्ट एंट्री करता है। डेमियन प्रीस्ट आकर आर ट्रूथ को एलिमिनेट कर देता है। नंबर 27 पे best in the world CM Punk entry करता है। CM Punk आकर फायर्ड अप करता है and CM Punk Dominik Mysterio को एलिमिनेट करने लगता है। तो Dominik Mysterio हैरान होकर CM Punk की तरफ इल्तिजाइया नज़रों से देखता है एंड नज़रों से कहता है कि प्लीज़ मुझे नहीं निकालो, but CM Punk Dominik Mysterio को एलिमिनेट कर देता है। Then number 28 पे रिकोशे एंट्री करता है, गुंथर मेज को एलिमिनेट कर देता है। नंबर 29 पे ड्रू मैकेंटायर एंट्री करता है, गुंथर जे उसो को भी एलिमिनेट कर देता है। नंबर 30 पे सैमी ज़ेन एंट्री करता है एंड सैमी ज़ेन जो कि काफ़ी मंथ से गायब था वो रिटर्न करता है। ड्रू मैकेंटायर रिकोशे को एलिमिनेट कर देता है, सैमी ज़ेन डेमियन प्रीस्ट को एलिमिनेट कर देता है। Then Drew McIntyre Sami Zayn को एलिमिनेट कर देता है। And final four man CM Punk, Cody Rhodes, Drew McIntyre and Gunther होते हैं। And then Drew McIntyre CM Punk को क्लेमोर किक अटेम्प्ट करने लगता है, बट CM Punk एक साइड पे हो जाता है एंड ड्रू मैकेंटायर खुद ही गिर जाता है। And then Drew McIntyre again CM Punk को क्लेमोर किक अटेम्प्ट करके बाहर फेंकने की कोशिश करता है, but then CM Punk Drew McIntyre को जीटीएस अटेम्प्ट करके एलिमिनेट कर देता है। Then Cody Rhodes Gunther को एलिमिनेट कर देता है and final two man Cody Rhodes and CM Punk बचते हैं। एंड then इस मैच में काफ़ी सस्पेंस होता है कि कौन अपनी स्टोरी फिनिश करेगा। Cody Rhodes CM Punk को क्रॉस रोड्स अटेम्प्ट करता है बट उसमें बाहर फेंकने की हिम्मत नहीं होती है। And then CM Punk Cody Rhodes को जीटीएस अटेम्प्ट कर देता है बट उसमें भी Cody Rhodes को एलिमिनेट करने की हिम्मत नहीं होती है। Then दोनों फाइट करते हैं and CM Punk Cody Rhodes को पेडिग्री अटेम्प्ट कर देता है एंड then GTS attempt करने लगता है but Cody Rhodes CM Punk की लेग को पकड़ लेता है एंड नो में सर हिलाता है एंड CM Punk को एलिमिनेट कर देता है। एंड इस तरह से Cody Rhodes Royal Rumble win कर लेता है एंड अपनी स्टोरी को फिनिश कर लेता है। मेंस Royal Rumble मैच को क्राउड में रोमन रेंस बैठकर एंड सेथ रॉलिंस खड़े होकर वॉच कर रहा होता है। And after the match Cody Rhodes celebrate करते हुए रेसलमेनिया की तरफ साइन करता है एंड then Roman Reigns की तरफ साइन करता है। एंड ये बात तो प्रीटी श्योर है कि Cody Rhodes रेसलमेनिया में रोमन रेंस को ही for the undisputed universal heavyweight championship के लिए फेस करने वाला है। एंड टू टाइम Cody Rhodes ने Royal Rumble को विन करके खुद को अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए कंपेटिबल प्रूव कर दिया है। सो let's see कि रेसलमेनिया में Roman Reigns versus Cody Rhodes के मैच में क्या होता है। एंड रिंग साइड पे CM Punk ये देखकर सैड होता है। तो आपको Royal Rumble का ये रिजल्ट कैसा लगा मुझे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस कर दे एंड comment सेक्शन में कीमती राय के साथ जरूर कीजिएगा एंड वीडियो को शेयर करना भी मत भूलिएगा। तो तब तक stay happy, stay healthy and keep watching my videos. Good bye.